मित्रों नमस्कार। मित्रों, बहुत बड़ा समाचार आ रहा है गाजा पट्टी से। आप जानते हैं मित्रों, आज लगभग आठ नौ महीने हो चुके हैं और गाजा पट्टी के अंदर जो जंग चल रही है, जंग जो कि हमास और इजराइल की फोर्सेस के बीच चल रही है, जंग आज तक अभी तक थमी नहीं है। इजराइल अपने उसूलों के मुताबिक अपने दुश्मन को बहुत बेरहमी से लगातार कुचल रहा है और अब खबर ये आ रही है, चर्चा ये है और बड़े-बड़े अखबारों में खबर छप भी रही है कि हमास ने घुटने टेक दिए हैं और हमास ने गिड़गिड़ा करके शांति की याचना की है, गिड़गिड़ा करके उनसे अमन की भीख मांगी है। और ये जो अमन की भीख है, ये अमन की भीख जो मांगी है, इसको लेकर के हमारे देश के अंदर जो मुसलमान हैं, जो भारतीय मुसलमान हैं, जो कि तरह-तरह के मीडिया न्यूज़ चैनल चलाते हैं, यूट्यूब चैनल चलाते हैं, उनके अंदर इस खबर को लेकर बहुत दिलचस्पी देखी जा रही है। मित्रों, मिल्लत टाइम्स नाम का एक यूट्यूब चैनल है और आखिर चलता क्या है वहां पे, उसको समझने के लिए मैंने उसको सब्सक्राइब कर रखा है। तो जब कोई उनका वीडियो होता है तो अक्सर वो मेरे यूट्यूब पर आ जाता है पेज पे। तो उनका एक वीडियो, कई वीडियो उनके आते हैं, लेकिन किसी वीडियो के हज़ार व्यूज़ होते हैं, किसी के दो हज़ार व्यूज़ होते हैं। लेकिन एक वीडियो आया जिसमें कि लिखा हुआ था कि हमास ने सीज फायर को स्वीकार किया, अब इजराइल की तरफ निगाहें कि इजराइल क्या करता है। जब उसका ये थंबनेल लगा, वीडियो मेरे सामने आया, तो मैंने देखा कि उसको सिर्फ एक घंटे में दस हज़ार लोग देख चुके हैं। यानी जो भारत के मुसलमान हैं उनके अंदर इस बात को लेकर का, लेके काफ़ी रुचि है कि आखिर सीज फायर तो हो गया, चलो राहत की सांस, कम से कम हमास ने सीज फायर कर दिया है, अब इजराइल भी अगर सीज फायर कर दे तो हम लोग राहत की सांस लेंगे। समझ रहे हैं आप? तो आप सोचिए कि इजराइल अब तक क्या-क्या कर चुका है और इसके बाद भी इजराइल के सामने कैसे जो इतनी बड़ी आबादी है, आप सोचो कि पूरे मिडिल ईस्ट में कितने मुस्लिम देश हैं, छप्पन के करीब इस्लामिक देश हैं, और वो एक देश है मात्र, छोटा सा देश, ऐसा देश है कि अगर आप कार चलाना शुरू करो वहाँ के उत्तरी छोर से तो तीन घंटे के अंदर, तीन घंटे के अंदर उसका दक्षिणी सिरा आ जाएगा, यानी बहुत छोटा सा देश है।
लेकिन इसके बाद भी देखिए उसने किस तरह से इन सबको घुटने पर ला के रखा हुआ है और मानने को ज़रा भी तैयार नहीं है। सीज फायर उधर से हो रहा है, घुटने टेके जा रहे हैं, लोग गिड़गिड़ा रहे हैं, भीख मांग रहे हैं, अमन के लिए भीख मांग रहे हैं, मगर वो कह रहा है हमें अमन अमन नहीं चाहिए, हम अमन नहीं दमन करेंगे। हमास का दमन कर रहा है, उधर से अमन की भीख मांगी जा रही है, इधर से दमन चक्र चल रहा है इजराइल का। और अब तक की स्थिति क्या है मैं आपको दिखाऊंगा अभी वीडियो जो है मिल्लत टाइम्स का, लेकिन देखिए अब तक की स्थिति क्या बनी हुई है। इधर देखिए, गाजा पट्टी के अंदर अब तक सैंतीस हजार एक सौ चौंसठ लोग जो है इजराइल मार चुका है। इनमें से पंद्रह हजार से ज़्यादा जो है बच्चे हैं। अब तक चौरासी हजार आठ सौ बत्तीस लोग लगभग जो है इसमें घायल हो चुके हैं फिलिस्तीन के। दस हजार से ज़्यादा लोग गायब हैं। जो लोग दस हज़ार से ज़्यादा गायब हैं, दरअसल ये वो लोग हैं जो कि इमारतों के मलबों में दफन हो गए हैं और उनको निकाला नहीं गया है अब तक। ये तो हाल गाजा पट्टी का है। अगर वेस्ट बैंक की बात करें तो वहां पे अब तक उसने लगभग छः पाँच सौ अड़तीस लोगों को मारा है, एक सौ चौंतीस बच्चों को मारा है इसमें से, और पाँच हज़ार लोग वहां पे घायल हैं। कुल मिलाकर अगर देखें तो मेरा जो अनुमान है वहां पे अब तक दो लाख से ज़्यादा लोग हताहत हो चुके हैं, यानी या तो घायल हो गए या मार दिए गए। जो घायल हो गए, जिनकी टांगें टूट गई, जिनके हाथ पैर टूट गए, उनको भी अब आप समझो कि वो समाज पे एक तरह से अब बोझ ही हो गए। तो अब सोचो कि उनको मदद की चाहिए। एक आदमी जो घायल होता है वो दो लोगों की मदद लेके चलता है, दो लोगों को बिजी कर देता है, या कम से कम एक आदमी को तो बिजी कर देता है। यानी 24 लाख की आबादी में से लगभग 3-4 लाख लोगों को उसने पूरी तरह से एक सदमे में डाल दिया है, और बाकी जो हैं वो उनको यहाँ से वहाँ से भगा रहा है। कभी उत्तर मारता है, कभी दक्षिण मारता है, कभी पूर्व में मारता है, कभी पश्चिम में मारता है। ये गाजा पट्टी के चारों कोनों में बम मार मार के उसने जो है इनकी हालत खराब कर दी है। लेकिन रफा के ऊपर जब हमला शुरू किया इजराइल ने, जो रफा जहां पर की बहुत घनी आबादी है, उस जगह पे जब हमला शुरू किया इजराइल ने, तो हमास ने कहा कि हम पलटवार करेंगे, और कुछ सैनिकों को इजराइल के बुरी तरह से मारने में हमास कामयाब भी हो गया। लेकिन इसके बाद जिस तरह का बदला इजराइल ने लिया, लेकिन इसके बाद जो बदला इजराइल ने लिया वो इतना ज़्यादा ज़बरदस्त बदला था कि एक हफ्ते के अंदर 800 लोगों को इजराइल ने मार दिया। और जैसे ही एक हफ्ते के अंदर 800 लोगों को इजराइल ने मारा, वैसे ही हमास ने घुटने अपने टेक दिए। अमेरिका जिस तरह की करारदाद को चाहता था, अमेरिका चाहता था कि समझौता इस तरह का हो जिसमें कि ये बात लिख दी जाए कि हमास अब गाजा पट्टी पर शासन नहीं करेगा। और हमास ने इस बात को स्वीकार कर लिया है कि वो अब गाजा पट्टी पर शासन नहीं करेगा, उसने इस पर दस्तखत कर दिए हैं। और अब हमास टकटकी निगाहें निगाहों से देख रहा है इजराइल की तरफ कि वो भी अब इस करारदाद पर, अमन की आशा पर, अमन के पैगाम पर जो है जल्दी से दस्तखत कर दे ताकि युद्ध खत्म हो जाए और उनको राहत की सांस मिले। मित्रों, ये जो लोग हैं ये युद्ध प्रिय लोग हैं, इनको युद्ध लड़ना बड़ा अच्छा लगता है। ये हमेशा युद्ध लड़ते हैं, अगर दुश्मन ना हो तो आपस में लड़ते हैं। पाकिस्तान देखो आप, यमन देखो आप, देश के दुनिया के छप्पन इस्लामी मुल्क हैं और इन छप्पन इस्लामिक मुल्कों में अगर देखा जाए तो ऐसे बहुत सारे देश हैं जहां पे कि आपस में लड़ रहे हैं, मारकाट मची हुई है। तुर्की के अंदर कुर्द लड़ रहे हैं, कहीं कोई हर जगह आपको ऐसे लोग मिलेंगे लड़ते हुए। लेकिन लड़ने के शौकीन लोग जब घुटनों पर आकर के कहते हैं कि हमें अमन चाहिए, हमें अमन की भीख चाहिए, तो उस वक्त आप क्या सोचते हैं, आपके मन में क्या विचार होते हैं, आपको कैसा लगता है? मेरे दर्शकों, आप इस बात को जरा कमेंट में लिख दीजिएगा कि आपको उस वक्त कैसा लगता है। तो आगे मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि वो क्या मिल्लत टाइम्स है जो कि इस तरह के, जो किस तरह से सेलिब्रेट कर रहा है कि अरे अब तो सीज फायर हो गया है, अरे अब तो इजराइल मान जाए, अब तो इजराइल छोड़ दे हमें। देखिए जरा भाव क्या है, समझिए जरा, बड़ी ज़बरदस्त जो है ये वीडियो है।
टाइम्स में खुशामदीद। फ़लस्तीन से बड़ी खबर आ रही है जिसके मुताबिक हमास ने सीज़ फायर के समझौते को मंजूर कर लिया है। कल अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका की तरफ से एक करारदाद लाई गई थी, उसमें जंगबंदी के लिए सीज़ फायर के लिए तीन निकात शामिल थे, तीन प्रपोजल था। सिक्योरिटी काउंसिल से बाज़ाब्ता वो मनसूबा मंजूर हो गया था। उसके बाद अमेरिका ने हमास और इसराइल दोनों से अपील की थी कि जंगबंदी की करारदाद पर अमल किया जाए, जंगबंदी हो जा, हो जानी चाहिए। और अब खबर आ रही है कि हमास ने इस करारदाद को मंजूर कर लिया है, हमास की तरफ से एक्सेप्टेंस आ गया है, लेकिन इसराइल ने एक्सेप्ट किया है या नहीं अभी तक कोई भी तफसील सामने नहीं आई है। अल जजीरा की अभी की सबसे बड़ी खबर है, देखिए, Israel's war on Gaza live, official says Hamas accepts cease fire resolution. तो सीज़ फायर के रेजोल्यूशन को हमास ने एक्सेप्ट कर लिया है। अब तक हमास पर ही अमेरिका का इल्ज़ाम लग रहा था कि हमास इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, इसराइल ने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया है। और एक घंटा पहले ख़ुद अल जजीरा की खबर थी कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल से रेजोल्यूशन मंजूर हो जाने के बावजूद भी रफ़ा पर और गज़ा के दूसरे इलाकों पर इसराइल का हमला जारी है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा भी इन दिनों इसराइल और मिडिल ईस्ट के दौरे पर हैं। कल अमेरिका की तरफ से यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में बाज़ाब्ता रेजोल्यूशन लाया गया और उस रेजोल्यूशन में सीज़ फायर का मामला शामिल था और वो तीन मरहले में कि पहले मरहले में जितने कैदी यरगमाली हमास के पास मौजूद है उन सबको रिहा किया जाएगा और इसराइल की तरफ से गज़ा पट्टी पर कोई भी हमला नहीं होगा। दूसरे मरहले में बात शामिल थी कि जो इजरायली सेना गज़ा पट्टी में मौजूद है वो निकल जाएगी और तीसरे मरहले में गज़ा पट्टी की तामीर नौ शामिल है। उसमें बात भी शामिल है कि आइंदा गज़ा पट्टी पर हमास की हुकूमत नहीं होगी। पहले भी इस तरह का प्रपोज़ल अमेरिका की तरफ से आया था और हमास ने कहीं ना कहीं उसको मंजूर करने की बात की थी, लेकिन हमास की तरफ से हमेशा ये शर्त शामिल थी कि मुकम्मल जंगबंदी का वादा होनी चाहिए। जब तक मुकम्मल तौर पर जंगबंदी नहीं।
देखिए ज़रा, समझने वाली बात क्या है, देखिए ज़रा समझने वाली बात क्या है। समझने वाली बात इसमें यह है कि जो करारदाद है उसमें यह भी लिखा हुआ है कि जो गाज़ा पट्टी से इजराइल की फ़ौज वापस चली जाएगी। लेकिन जहाँ तक मुझे अपनी जानकारी मिलती है, जहाँ तक मैंने पढ़ा हुआ है इस चीज़ को, एक उत्तर दक्षिण के अगर आप गाज़ा पट्टी को पूरा बीच में एक रेखा खींचो, अगर जो समंदर को मिलती हो, तो उस एक रोड वहाँ पे है, यानी कि पूरब पश्चिम को जोड़ते हुए एक रोड है, और उस रोड के किनारे किनारे पे इसराइल ने बाकायदा खाइयाँ बांध दी हैं और वहाँ पे अपने सैनिकों को तैनात किया हुआ है। यानी इसराइल जो है वो गाज़ा पट्टी के बॉर्डर को चेंज कर रहा है और हमास कह रहा है कि वो पूरा गाज़ा छोड़ दे। तो क्या होगा इस पर आगे देखेंगे। मैं लेकिन मेरा लग, मुझे लगता है कि शायद जिसको इतनी खून पसीने से कब्ज़ा किया है जिस ज़मीन को, उस ज़मीन को क्या इतनी जल्दी इसराइल अब छोड़ देगा, इस बारे में थोड़ा समझने की आवश्यकता है कि क्या होता है। लेकिन बहरहाल अभी जो आपने देखा, आप समझ सकते हैं कि हालात क्या है, क्या कहते हैं उसे कि हालात बदल गए, अंजाम हो गया। आजकल बड़ा यूँ चलता रहता है, वायरल होता रहता है सब। खैर, तो आप इस पर अपनी टिप्पणी जरूर कीजिएगा मित्रों। नमस्कार, धन्यवाद।